Now we will see how we can integrate science, math and literacy activities. पीछे हमने देखा था आर्ट को, म्यूज़िक को, ड्रामेटिक एक्टिविटीज़ को, अब हम देख रहे हैं Science और एंड डिस्कवरी एक्टिविटीज़ को। और वो पीछे जो हमने कहा था लैंग्वेज आर्ट्स हैं, सोशल स्टडीज़ है, मोटर डेवलपमेंट है, ये सब इसका हिस्सा है एक्चुअली। और Science में भी हम इसी तरह के बिहेवियर्स को देखने की कोशिश करेंगे। जैसे अब एक्सप्रेसिव आर्ट की जब हम बात कर रहे थे तो Science के हवाले से हम कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप देखने की कोशिश करते हैं। कलर मिक्सिंग है, इमेजिनेशन है, टॉकिंग अबाउट एक्सपेरिमेंट्स है। तो ये जो सारी बातें हैं ये हमारी एक्सप्रेशन के लिए बड़े मुफीद हैं। फिर लैंग्वेज आर्ट्स में जब आप Science और Math की बात करते हैं तो Math की और Science की अपनी टर्म्स होती हैं, वो टर्म्स बच्चों ने सीखनी है। मोटर डेवलपमेंट है तो ज़ाहिर है वो जब प्रैक्टिकल कर रहे होते हैं, छोटे छोटे टास्क हैं, Math रिलेटेड हैं, जिसमें ब्लॉक्स के साथ भी चीज़ें हो सकती हैं, बाकी सारी चीज़ें जो हम कर रहे हैं, तो वो हमें क्या सिखाती हैं, मोटर डेवलपमेंट सिखाती हैं। तो दूसरे लफ्ज़ों में हम Science के साथ साथ मोटर डेवलपमेंट भी कर रहे हैं। Math जैसे हमने देखा sorting shapes, classification, using charts and graphs, counting, measurements, ये सारी चीज़ें जो हैं ये हमें सिखाती हैं कि हमने किस तरह से बिहेवियर जो है वो ऑप्ट करने हैं। फिर डिस्कवरी एक्टिविटीज़ जो है वो Science में किस तरह से सोशल स्टडीज़ में है, जैसे अब तो ग्लोबल वर्ल्ड आ गई तो observation of living things, observation of non living things, areas etcetera. And then social development है जैसे sharing, taking turns, safe practices, decision making, cooperation and listening etcetera. Likewise science में क्या है जी, एक्सपेरिमेंटिंग है, use of senses, observation, similarities and differences etcetera. तो ये वो सारी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो हमने बच्चों को इंटीग्रेट करके सिखानी है Science Math के साथ। अब देखिए Math में भी हम जब बज़ाहिर हम Math और मैनिपुलेटिव एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, यानी जिसमें बच्चे खुद से कुछ बना रहे हैं या सॉल्व कर रहे हैं या प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं, तो वहाँ भी हम इसको इसी तरह से तमाम सब्जेक्ट के साथ रिलेट करेंगे। फॉर एग्जांपल देखिए, अगर मैनिपुलेटिव एक्टिविटीज़ को देखा जाए तो एक्सप्रेसिव आर्ट्स में हम देखते हैं कि बच्चे पैटर्न्स कैसे बना रहे हैं, सॉर्ट कैसे कर रहे हैं, तो आप उनको डिफरेंट ऐसी ऑब्जेक्ट्स देते हैं जिनको वो तरतीब दे रहे होते हैं और बता रहे होते हैं कि बड़ा क्या है, छोटा क्या है, और ये कि उनके साइजेस में, उनके कलर्स में क्या डिफरेंसेस हैं। देन लैंग्वेज आर्ट्स की बात करें तो math vocabulary, talking about math, developing concept, developing ideas. So reading pattern जो है वो सारे लैंग्वेज आर्ट्स से ताल्लुक़ रखते हैं। मोटर डेवलपमेंट में देखिए, जब बच्चे ब्लॉक्स के ज़रिए या नंबर्स को अरेंज कर रहे हैं या ब्लॉक्स को अरेंज कर रहे हैं तो तब भी तो वो मोटर डेवलपमेंट कर रहे हैं ना, प्रिसीजन के साथ उनको चीज़ें करनी है। लाइकवाइज Math जो है वो हमें बताता है वन टू वन कॉरेस्पॉन्डेंस, यानी किस मसले को कैसे आप हल करेंगे, मैचिंग ग्रुप्स।
और ये वो चीज़ें हैं जो बड़ी कीन ऑब्जर्वेशन से आप सीख सकते हैं। काउंटिंग है, नंबर रिकग्निशन है, ऑर्डिनल रिलेशंस हैं, शेप रिकग्निशन एटसेट्रा। अब यही चीज़ें हम सोशल स्टडीज़ के थ्रू भी, हमने कहा था कि हम इंटीग्रेट कर रहे हैं अपनी एक्टिविटीज़ को सारे सब्जेक्ट्स में, और यही जो बेसिक सब्जेक्ट्स हैं, Science है, Math है, सोशल स्टडीज़ है, उसमें हम Math और मैनिपुलेटिव एक्टिविटीज़ को इंटीग्रेट कर रहे हैं। सोशल स्टडीज़ में अगर हमें करना हो तो हम क्या देखते हैं जी, application of math studies, observing shapes in environment, cultural numbers, symbols, counting in different languages etcetera. Social development कैसे होगी? कोऑपरेशन है, शेयरिंग है, रिस्पेक्ट फॉर मटेरियल्स है, डिसीजन मेकिंग है, मटेरियल ऑर्गेनाइजेशन है। देखिए, आप काम Math का कर रहे हैं, मैनिपुलेटिव एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, लेकिन आप चीज़ों को ग्रुपिंग तो कर रहे हैं, आप उनके सिमिलैरिटीज़ को और डिफरेंसेस को तो आइडेंटिफाई कर रहे हैं ना। लाइकवाइज अगर आप Science पढ़ रहे हैं तो फिर आप एक्सप्लोर भी कर रहे हैं, ऑब्जर्व भी कर रहे हैं। Math and manipulative activities could be assessed through different subjects like expressive arts, like pattern, sorting and classifying, spatial relationships, counting with songs, dimensionally. So language arts में भी इसी तरह से लैंग्वेज आर्ट्स में भी बहुत सी चीज़ें इंटीग्रेट की जा सकती हैं, जैसे Math वोकेबलरी है, talking about math, developing concepts etcetera. फिर मोटर डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं, मोटर डेवलपमेंट जहाँ कहीं मूवमेंट होगी मोटर डेवलपमेंट उसका हिस्सा होगी। जैसे नंबर राइटिंग है, उसमें भी बच्चे सीखते हैं, रिस्पॉन्डिंग शेप्स है, ग्रॉस मोटर डेवलपमेंट है, लेफ्ट राइट डायरेक्शनैलिटी है। तो इसी तरह से Math में वन टू वन कॉरस्पॉन्डिंग है, जैसे matching groups, counting, number recognition, ordinal relations etcetera. यही Math मैनिपुलेटिव एक्टिविटीज़ हम सोशल स्टडीज़ और सोशल डेवलपमेंट में भी इंटीग्रेट कर सकते हैं। जब सोशल स्टडीज़ के सब्जेक्ट की बात करेंगे तो एप्लीकेशन ऑफ Math स्टडीज़ है, इसमें observing shapes in environment, cultural numbers, symbols, counting in different languages etcetera. और सोशल डेवलपमेंट, जब बच्चे एक दूसरे के करीब आते हैं, ग्रुप बनाते हैं, तो कोऑपरेशन है, शेयरिंग है, रिस्पेक्ट फॉर मटेरियल्स है, डिसीजन मेकिंग है, मटेरियल ऑर्गेनाइजेशन, टाइम मैनेजमेंट, ये सारे हमारे बच्चों की सोशल डेवलपमेंट का हिस्सा हैं। इसी तरह Science के अंदर भी, अब Science और Math को अगर हम इंटीग्रेट करेंगे तो हम exploring, observation, prediction, sorting, classifying, comparing, inventing etcetera, we can use them. तो जितने भी सब्जेक्ट्स हैं इनके अंदर बच्चों के डिफरेंट बिहेवियर्स को इंटीग्रेट किया जा सकता है।